हेलो फ्रेंड मैसेल विशाल और आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे तो फ्रेंड आज के इस वीडियो में आपने बनाया एक डीजेल लाइट तो इसे बनाना बहुत ज्यादा आसान है इसका जो सरकीट डाइग्राइंड में आपको पूरा एक्स्प में समझ में नहीं आए Hag अच्छी लगे तो लाइक करना नहीं लगे लागे तो डिसलाक करना और वीडियो सम्झ में करते हैं सब्तसक्राइब किजिए हमारे यूटुब चैनल को सबसे पहले मिल जाया == नो इसी हमारे जो DJ light का main component है इसी से हमारे जो light होगी वो control होगी जो हमारे LED light होगी उसे control किया जाएगा तो ये जो आपको market में 20 रुपे में मिल जाएगी ये मुझे 20 रुपे में मिल सकती है कम जादा rate हो सकती है अलग-अलग share होगी इसाब से तो आप ये purchase कर सकते हो उसके बाद फट्ट लेनी है में 2 LED तो यह LED मुझे एक रुपे की मिल है और रुपे की मिल दो एक म. इसाब से ब्ल जू सकते हैं लिए पिर रुड ये उसके बाहने, ले रहा हूं मैं capacitor तो फिर या पर मैं भी 100 UF और 16 वोट का यूज कर रहा हूं पांच रुपय का आपको मिल जाएगा यह वाला और इसके बाद भी जो होगी हमारी DJ light की उसे कम ज्यादा करने के लिए यहां पर capacitor की value जो हम उसे उपर नीचे करके इसकी value होगी उसे कम करेंगे या फिर ज्यादा करेंगे तो यहां पर देख लिए मेरे पास और भी capacitor है 10 UF का है और 3.3 UF का भी है तो अपन इसका जो change करेंगे और इसकी जो speed है कम ज्यादा करेंगे DJ light की तो मैं आपको दिखाऊंगा किश टापसे DJ light की कम कर सकते है अपन इस speed तो वीडियो को पूरी ला अगर फ्रेंड जी आपको electronic shop पर नहीं मिलते हैं आपके शहर में तो आपको एक website दिखाता हूं मैं UT source नाम की एक website है जहां पर आपको electronic से related सारे के सारे component जो होते हैं हमारे वह बहुत यादा आसानी से और बहुत ही कम rate में मिल जाएंगे तो अब जैसे आप इस पर इंटर कर सारे आपको यहां पर मिल जाएंगे तो अगर आपको यह चाहिए तो मैं description में इसकी link के दे रहा हूं वहां से आप जाके इसको purchase कर जोगते हो सारे समान को तो अपने आपको diagram बना के दिखा देता हूं तो जैसे देख लिए मेरे पास 555 IC है इसका मैंने diagram बनाए या पर अप पॉइंट बनाओगा तो इससे हमें यहां पर इसकी link को गिनना है तो एक दो तीन चार और नीचे से 5 चे और यह सात आठ यह हमारे आठ लेगों इसमें तो एक दो तीन चार पांच चे सात आठ तो यहां से गिनना start करना हमें ठीक है तो यह हमारे पहला हो जाएगा और पहल वाला लेगे और तीसरा वाला जो लेगे उसके अंदर हमें वाली LED लगानी इस टाइप से तो यहां पर हमारे LED दोर LED कंप्लिट हो चुगी और दूसरा वाला जो लेगे से छोड़ना है आपर तो अब यहां में 8 नंबर के जो लेके उसमें एक रेजिस्टर लगाना है और जो लगा देंगे दोनों और इस टाइम से जो हमारे पांचवा नंबर का जो लेगे उसे छोड़ना है तो उसमें हमें कनेशन नहीं करना है तो अब क्या करना है हमें 8 नंबर का जो लेगे उसे 4 नंबर से शोट करना है तो मतलब इससे जंपर वायर के दुआरा हम शोट कर कर दिया को पर लिया और इसमें दोनों को वायर को connection जोड दिया तो और दूसरे वाले को च्छटे नमबर से जोड दिया इस टैप से देख लीजिए यह connection में कर रखा है इस टैप से मैंने और इसमें कर दिया ताकि वीडियो लंबी नहुआ हो अमारी इसलिए तो यह हमारा हो यह है आप क्या करना है जिसमें बैटरी कर नेट करनी तो बैटरी हमें पहले नमबर के लेंग और लेंग यह Commerce की कर नेूश करनी तो यहां पर 3.7 वात की बैटरी कुला हमें यहां मोबाइल की बैटरी का भी यूज कर hope in LED जो ही पॉमारा प्लस वाला जो सीरा है वहम 4 नंबर की जो लेग है महरे IC कई उसमें कनेक्शन करेंगे और जो माइनस वाला सीरा है उसे द्धी नंबर की लेग से कनेक्शन करेंगे अब दूसरी वाले जो LED है हमें उसमें क्या करना है तीसरे नमबर की लेग में और पेले नमबर की लेग में कनेक्शन करना है तो इस टैप से इसको कनेक्शन करेंगे तो यह हमारे डंग से होगा नहीं तो मैंने दूसरी वाले LED लिए यहां पर और उसके जो लेग को तोड़ा शेप दे दिया है ताकि आराम से सोल्टिंग हो जा तो इस टैप से इसका कनेक्शन कर लिजिए और दूसरे वाले जो लेग दिख रही है आपको दूसरी और पेली वाले इसमें हमें केपिसिटर को लगाना है तो केपिसिटर यहां पर लगाँगा हमें तो अभी मेरे बास 10UF और 50V का जो केपिसिटर वह लगाँगे हमें यह उसके बाद इसका जो वेल्यू इसे चेंज करके इसकी जो स्पीड है कम ज्यादा करेंगे तो मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा आगे कि स्टैप से इसको चेंज करना है और इसकी जो स्पीड है उसको कम ज्यादा करेंगे तो जैसे देख सकते हूं केपिसिटर में जो जो leg है हमें पेले वाले leg में लगाना है और दूसरे वाला जो हमने छोड़ा था भी leg ic का उधि केपिसिटर का जो हमार प्लस वाला उसे solve कर दिया हमने तो यह हमारा यहां पर हो चुका capacitor और ic दोनों solve अब क्या करना है register रहना है उसे 8 नमबर और 7 नमबर के बीच में लगाना है एक रेजिस्टर को और दूसरा वाला जो रेजिस्टर रहेगा उसे 6 और जो 7 के बीच में लगाना है तो हम सब्सक्राइब यहां पर 8 और 7 के बीच में लगा देंगे इस रेजिस्टर को तो पर जैसे देख लिए यह मैंने 8 और 7 क बीच में एक रजिस्टर लगा दिया और दूसरे वाला जो रजिस्टर है उसको हमें 7 और 6 के बीच में लगाना है तो यह हमारा complete हो चुका है यह पर यह 7 पर मैंने इसको short कर दिया इस टाइब से तो अब हमें इसमें क्या करना है यह हमारा complete हो चुका इसके अंदर हमें battery connect करनी है और हमारे यह वर्क करने के लिए तयार हो जाएगा तो जैसे देख सकते हो बैटरी का पर connect करनी में आपको दिखा दूँ एट और वन नमबर की जो हमारी लेग है आइसी की उसमें connection करना है तो एट नमबर का जो लेग उसमें हमें प्लस वाला करना है तो जैसे देख लिए 3.7 वोड की में एक बैटरी का यूज कर रहा हूं यह आपको 50 रुपर में मिल जाएगे मार्केट में और अगर आपको यह नहीं मिल रही है तो आप मूबाल की जो आइसी ए लेग उसमें connection करेंगे तो यहाँ पर मैं इसको direct touch कर रहा हूं ताकि यह बन चालू का हमें लफडाना रहे आप इसमें switch भी यूज कर सकते हो तो फ्रेंट जैसे देख लिए मैं light बंद करके दिखाता हूं आपको यहाँ भी दिख नहीं रहा है क्योंकि light बहुत ज रहेंगनी color की light है वो और जो rate color की उनका combination बहुत अच्छा लग रहा है आपर आप दूसरा color भी ले सकतो इसमें और अभी जैसे देख सकतो इसमें beep जो है कम ज्यादा हो रही है तो इसकी जो अपन को beep है इसको कम भी कर सकते है अपन और ज्यादा भी कर सकते है तो मैं आपको है पर थ्री PMC कांपिसे लगा रहा हूँ मैं तो इसकी का होगा इसकी bird बढ़ जाएगी और इसका 100 , इसकी कि स्पीड कम हो जाएगी जैसे आप यूएफ की वेल्यू को कम करोगे वैसे इसकी स्पीड बढ़ जाएगी और जैसे आप यूएफ की इस्पीड को यूएफ की जो वेल्यू उसको ज्यादा करोगे तो इसकी स्पीड कम हो जाएगी तो इस टाप से आप इसका कम ज्यादा कर बन चालू की जो होती बीप होती इसमें बन चालू बन चालू बन चालू वह बहुत ज्यादा हो चुकिए तो अभी जो आपने लगाया था उससे यहां पर स्पीड बढ़ चुकी है यहां पर और इसके बाद जो मैं हंड्रेट यूएफ का लगाऊंगा हंड्रेट माइक्रो कारीट का कैपीसेटर तो उसमें इसकी बीप जो है बहुत ज्यादा डाउन और यहीं तो इसमें यहां और सी मंपास ऑंडेट यूएफ और जाता हुसे उसको महात्रा कम जादा करोगे तो इसमें इस पीड जो इसके बंच आलू की स्पीड उस पर फरक पड़ेगा तो यहां पर मैं इसको कनेक्शन कर देता हूं और कनेक्शन आपको जैसे हमने पहले वालक कर रहा था वैसे इसका भी करना है को इसमें चेंज नहीं कर होना है तो यह हमने कर दिया है अपर अब मैं आपको इसे चला के दिखाता हूं तो यह मैं आप पेली वाली लेग में सम माइनेस वालक को कनेक्शन करता हूं और यह देख लीजे आप बहुत दीरे दीरे यह हमारा रेड और जो हमारी बैंगनी कलर के जो एलेडी है वह उसमें चोटे जो हम डेटर उसमें लगा सकते हो या फिर आपनी जो बैसिकल होती है साइकल होती है उसके पीछे लगा सकते हो या फिर आग्यूसाय काके नमेनन लगा सकते है तो बहुत जाए एक्ट्रेक्टीव लगी तो बौत ही अच्छा लगेगा यह in Youtैiau यह फर नहीं लगे हो तो डिसलाइक करना और नए हो चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बे लाइक को दबा दिए जिससे मेरे हर एक नव वीडियो को नोटिश्विशन आपको सबसे मिल जाएगी जे हिंद जे भारत मिलते हैं अगली वीडियो में